नमस्कार, एक बार पुनः Swami Vivekanand Competition Centre की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं डॉक्टर महेश कुलेरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। और करंट अफेयर्स की जो क्लास है ये एक बार पुनः लेकर आपके सामने उपस्थित हूं। आपका बहुमूल्य समय नहीं लेते हुए हम पहले प्रश्न की ओर आते हैं। और पहला प्रश्न है, भारत में नेट जीरो वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का निर्णय किन दो देशों की कंपनियों द्वारा लिया गया है? और हमारे सामने पहला ऑप्शन है सिंगापुर और जर्मनी, बी ऑप्शन है जापान और इंग्लैंड, सी जापान और फ्रांस, और डी है इंग्लैंड और अमेरिका। और इसका सही जो उत्तर होगा वो सिंगापुर व जर्मनी होगा। सिंगापुर और जर्मनी की जो कंपनियां हैं उन्होंने भारत में व्यर्थ बह रहे पानी को कम करने के लिए एक जीरो नेट जो वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका बनाने का क्या क्या निर्णय लिया है। यानी कहने का अर्थ ये है कि भारत में जो अत्यधिक मात्रा में जो पानी बह रहा है उसको नियंत्रित करने के लिए, व्यर्थ पानी को नियंत्रित करने के लिए और वाटर में मौजूद जो कार्बन है उनको कम करने के लिए यह निर्णय जो है वो क्या क्या लिया। अगर हम बात करें सिंगापुर जो है, उस सिंगापुर की जो कंपनी है उसका नाम है माइन हार्ट कंपनी। यानी सिंगापुर की जो कंपनी है वो माइन हार्ट कंपनी है। और अगर हम बात करें जर्मनी की जो कंपनी है उसका नाम है स्काइन। कौन सी है? स्काइन वाटर। स्काइन वाटर जो है इन दोनों ने मिलकर भारत के अंदर जो है ये पानी की सुव्यवस्थित व्यवस्था करने के लिए नेट जीरो वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बनाने का क्या किया है, निर्णय किया है। और आप सबको पता है कि भारत जो है वो विश्व का सबसे बड़े, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े देशों में क्या किया जाता है, गिना जाता है। और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो अत्यधिक मात्रा में वाटर यानी पानी का जो है वो दोहन करती है। और इसी को ध्यान में रखते हुए इन दो कंपनियों ने माइनहार्ट और स्कायन स्काइन वाटर कंपनी जो है, जो इन्होंने क्या किया है, जीरो वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का निर्णय लिया। नेक्स्ट जो प्रश्न है वह चंद्रयान टू ने हाल ही में चंद्रमा के एक्सपोस्फीयर में कौन सी गैस खोजी है? और पहला ऑप्शन है नाइट्रोजन, दूसरा है आर्गन 40, तीसरा है कार्बन और चौथा है ऑक्सीजन। अगर हम इसकी सही बात करें तो अभी जो है हाल ही में चंद्रयान टू जो मिशन था भारत का, उसने आर्गन 40 जो है वो एक्सपोस्फीयर में क्या किया, खोजा। देखो इससे पहले अमेरिका का एक यान था और अमेरिका का जो यान था जो 1972 में प्रक्षेपास्त्र किया गया और उसका नाम था अपोलो, अपोलो 17। इसने भी जो है आर्गन 40 जो है वो चंद्रमा पे खोजी। लेकिन भारत के द्वारा चंद्रमा, चंद्रयान टू जो मिशन है जो कब प्रक्षेपास्त्र किया गया था, तो हम कहते हैं 22 जुलाई 2019 को ये जो है वो चंद्रमा पे भेजा। ये जो है हमने कहा था यहाँ पे जो है विक्रम लैंडर जो है वो 30 किलोमीटर ऊंचाई पर दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने से पहले ही नष्ट हो गया, यानी हमारा जो है वो उससे संपर्क छूट गया। और आप सबको पता है चंद्रमा चंद्रयान टू जो है ये किस रॉकेट के माध्यम से छोड़ा गया, तो हम कहते हैं G S L V mark third जो है इसके माध्यम से ये जो रॉकेट है ये क्या गया, प्रक्षेपास्त्र किया गया। यानी कहने का अर्थ ये हाल ही में आर्गन 40 जो है वो चंद्रमा की सतह पर खोजा और इससे जो है हमें चंद्रमा के जो वायुमंडल है इस वायुमंडल के बारे में जो है वो पता चलेगा। ऑर्बिटर जो था वो विक्रम था, ऑर्बिटर जो था वो कौन सा था, विक्रम था। तो ये जो है वो हमें क्या करना है, याद रखना है। दूसरा, मोटे अनाज मेल्ट का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किसे घोषित किया गया है? और हमारे सामने ऑप्शन है 2015, 2023, 2018 और 2005। और इसका सही उत्तर जो होगा वो 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज या मिल्ट ईयर जो है वो क्या किया गया, घोषित किया गया। और इससे पहले 2000 हम कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय जो मोटा अनाज है वो मुख्य रूप से भारत में, भारत सरकार ने 2018 को भारतीय जो है वो मोटा अनाज दिवस जो है वो क्या क्या मनाया। भारत सरकार ने कंदन वर्ष के रूप में, कंदन वर्ष के रूप में या मोटा अनाज के वर्ष के रूप में क्या किया 2018 को मनाया। और भारत जो है वो विश्व में सर्वाधिक मोटा अनाज उत्पादन करने वाला क्या माना जाता है, देश माना जाता है। मोटा अनाज जो है उसमें मुख्य रूप से अगर हम बात करें कौन कौन से जो है वो फसलों को क्या किया जाता है, शामिल किया जाता है, तो हम कहते हैं ज्वार। एक तो ज्वार है, ज्वार के अलावा बाजरा है, बाजरा के अलावा हम कहते हैं रागी, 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 रागी के अलावा मुडवा, मुडवा के अलावा सावा, सावा के अलावा कोदो, कोदो के अलावा कुटकी, कुटकी के अलावा कंगनी, और कंगनी के अलावा जो है वो चीना आदि जो है वो मोटा अनाज में क्या किया जाता है, शामिल किया जाता है। यानी मोटा अनाज का थोड़ी मात्रा में खाने के साथ ही लंबे समय तक या अधिक ऊर्जा प्रदान करे उसे हम मोटे अनाज के रूप में गाते हैं। ज्वार, बाजरा, रागी, मुडुआ, सावा, कोदो, कुटकी, कगनी और चीना जो है वो मोटे अनाज में क्या किया है शामिल। भारत ने 2018 में कंदन वर्ष के रूप में मनाया था। और ये जो है वो हम बात कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र खाद्य संघ जो है उसको हमने अनुरोध किया कि आप जो है वो मोटा अंतर्राष्ट्रीय वर्ष या मिल्ट ईयर या कंदन वर्ष जो है वो मनाएं, तो उसने 2023 को भारत की जो ये मांग थी ये स्वीकार कर ली और 2023 को मिल्ट ईयर क्या क्या है बनाया जाएगा। अगर हम बात करें 2015 2015 जो है वो अंतर्राष्ट्रीय दलहन दलहन वर्ष के रूप में क्या किया गया था, मनाया गया था। और 2005 जो है, इस 2005 को अंतर्राष्ट्रीय खेल एवं शारीरिक शिक्षा के रूप में क्या क्या मनाया। 2005 को अंतर्राष्ट्रीय खेल एवं शारीरिक शिक्षा के रूप में, 2018 को भारत सरकार ने अंत भारत सरकार ने कंदन वर्ष के रूप में मनाया और उसी को आधार लेकर 2023 को हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र खाद्य संघ जो है उसने क्या किया, 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिल्ट ईयर क्या किया, घोषित किया। भारत विश्व में सर्वाधिक मोटा अनाज उत्पादन करने वाला क्या माना जाता है, देश माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, इंडोगी झील किस देश में है? और पहला ऑप्शन अमेरिका, दूसरा म्यांमार, तीसरा भारत और चौथा नेपाल। और अगर हम सही ऑप्शन की बात करें तो म्यांमार में। और हम कहते हैं इंडोगी जो झील है वो दक्षिणी पूर्वी एशिया की तीसरी सबसे बड़ी क्या मानी जाती है, झील मानी जाती है। और यहाँ पे पाइनिन फिश जो है, पाइप फिश जो है, इसकी दो दुर्लभ जो प्रजातियां हैं वो यहाँ पे क्या हुई है, प्राप्त हुई है। और इसी के कारण जो है ये इंडोगी जो झील है ये चर्चा का विषय बनी है। दूसरा अगर हम बात करें अमेरिका, अमेरिका में एक मीठे पानी की झील है जिसे कहा जाता है सुपीरियर। सुपीरियर जो झील है जो कनाडा व यूएसए की सीमा पर स्थित है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है जो कैस्पियन सागर के बाद में विश्व की दूसरी सबसे बड़ी क्या मानी जाती है, झील मानी जाती है। अगर भारत में बात करें तो एक तो झील है पेनांग जो तिब्बत में लद्दाख में अवस्थित है और जहां पे भारतीय और चीनी सेनाओं के मध्य झड़प हुई। दूसरा वुल्लर झील भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झीलों में क्या की जाती है, गिनी जाती है। दूसरा हम बात करते हैं कि नेपाल में एक झील है काजिन सारा। काजिन सारा झील जो है ये नेपाल में विश्व की सबसे ऊंची खारी झीलों में एक मानी जाती है। विश्व की सबसे ऊंची खारी झीलों में जो है वो इसे क्या किया जाता है, गिना जाता है। एक याद रखना कि भारतीय दल ने अभी तितियो जो झील है ये भी क्या की है, खोजी है, जो कहाँ पे अवस्थित है, जो अभी जो है वो नेपाल की सीमा पर क्या है, अवस्थित क्या की जाती है, मानी जाती है। तो एक तो हमें जो है वो ये याद रखना है, नेपाल में काजिनसारा झील है, भारत में पेनांग वुलर है, म्यांमार में पाइप फिश जो है ये इसके लिए क्या है, मानी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, उड़ान योजना के तहत रक्षा मंत्रालय कहाँ नागरिक नागरिक हवाई अड्डा बनाने की मंजूरी दी है? और हमारे सामने ऑप्शन उत्तर तलाई बाड़मेर, सूरतगढ़ गंगानगर, फलोदी जोधपुर, नाल बीकानेर। अगर हम सही ऑप्शन की बात करें तो ये होगा उत्तर तलाई बाड़मेर में उड़ान योजना के तहत जो है वो नागरिक हवाई अड्डा बनाने की मंजूरी दी है। दूसरा अगर हम बात करें ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा जो है, ग्रीन फ़ील्ड हवाई अड्डा जो है राजस्थान में, वो कहाँ पे? तो हम कहते हैं अलवर, और अलवर में स्थान है कोट कासिम। कोट कासिम जो है यहाँ पे ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे की क्या दी है मंजूर। देखो अगर उड़ान योजना पूछे, केवल और केवल उड़ान योजना, तो वो जो उड़ान योजना है वो 10 से 45 ईयर की, 10 से 45 ईयर की जो महिलाएँ हैं, इन महिलाओं के लिए भारत सरकार ने एक योजना प्रारंभ की है और वो जो है वो है फ्री में सैनिटरी नेपकिन प्रदान करने की। यानी 10 से 48 ईयर की गरीब महिलाओं को सैनिटरी नेपकिन प्रदान करने की योजना प्रारंभ की गई है, जिसे क्या नाम दिया? उड़ान योजना। और ये जो योजना है ये कब प्रारंभ की गई? तो हम कहते हैं 19 नवंबर 2021 को ये प्रारंभ की गई। लेकिन उड़ान योजना में हम बात करते हैं हवाई अड्डे की, तो राजस्थान में उत्तर तलाई हवाई अड्डा बाड़मेर में है, और राजस्थान का ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा तो हम बात करते हैं अलवर में कोट कासिम में क्या किया गया, स्थापित किया गया। दूसरा नाल बीकानेर में ये एशिया का एशिया का सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा है। एशिया का सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा कौन सा? उत्तर तलाई हवाई अड्डा बाड़मेर। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, किस राज्य में हाईकोर्ट के इतिहास में पहली बार महिला न्यायाधीशों की पूर्ण पीठ का गठन किया गया? और हमारे सामने ऑप्शन है गोवा, केरल, तमिलनाडु, गुजरात। सही ऑप्शन की बात करेंगे तो केरल। केरल में 8 मार्च महिला दिवस के उपलक्ष्य में इतिहास में पहली बार अपनी पूर्ण खंडपीठ, 3 सदस्यों की जो पूर्ण खंडपीठ है उसमें क्या क्या है निर्माण किया है। और हम कहते हैं कि केरल में ये जो खंडपीठ है ये क्या करेगी, ये जो है यहाँ पे इतिहास में पहली बार ही केरल में ये किया गया है। और ये जो है ये गुरुवायूर देवस्वम जो गुरुवायूर देवस्वम जो प्रबंध समिति है, इस प्रबंध समिति द्वारा जो दान किया गया, यानी मुख्यमंत्री सहायता कोष में जो दान किया गया है उसके बारे में ये कमेटी क्या करेगी, निर्णय लेगी, क्या ये दे सकते हैं दान या नहीं दे सकते। और इसके अंदर जो महिलाएँ मुख्य न्यायाधीश थी उनमें एक तो थी जस्टिस शिवरामन शिवरामन, दूसरी जो थी वो जस्टिस एम आर अनिता, और तीसरी जो महिला न्यायाधीश थी वो थी जस्टिस वी सिरसी। ये जो तीन न्यायाधीश थे, इन तीन पूर्ण खंडपीठ न्यायाधीशों में क्या क्या शामिल किया। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, कन्या शिक्षा के प्रवेश उत्सव योजना किस किस के संयोग से चलाया गया? और हमारे सामने ऑप्शन है शिक्षा मंत्रालय व यूनिसेफ, उन शिक्षा मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और डी है उपरोक्त सभी। अगर इसका सही हम बात करेंगे तो शिक्षा मंत्रालय व यूनिसेफ के सहयोग से जो कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव जो है योजना वो क्या की गई है, मनाई गई है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ऐसे बच्चे जो अपना घर छोड़कर यानी अपने स्कूल छोड़कर घर में रहने लगे हैं, उनको वापस स्कूल से जोड़ने के लिए भारतीय शिक्षा मंत्रालय व यूनिसेफ के सहयोग से यानी हम कहते हैं संयुक्त राष्ट्र बाल कोष के सहयोग से ये परियोजना जो है वो प्रारंभ की गई है। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत ये परियोजना भारत में क्या की जाएगी, लागू की जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं सागर परिक्रमा कार्यक्रम किसके द्वारा चलाया गया और हमारे सामने ऑप्शन है मत्स्य पालन विभाग, भारतीय तटरक्षक विभाग, भारतीय मात्स्यिकी सर्वेक्षण विभाग, गुजरात समुद्री बोर्ड और डी है उपरोक्त सभी। और सही ऑप्शन जो होगा उपरोक्त सभी, यानी इनके समूह के यानी सभी के द्वारा जो है ये सागर परिक्रमा कार्यक्रम जो है वो क्या क्या है प्रारंभ। आपको पता है कि भारत के नौ राज्य व चार केंद्र शासित जो प्रदेश है उनके आजीवन के लिए यानी जो मछुआरे हैं, मछुआरों के जीवन यापन के लिए ये जो परियोजना है ये क्या की गई है, प्रारंभ की गई है। तो हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आ-, आपको पता है कि विश्व का अधिकांश जो क्षेत्र है वो समुद्रों से घिरा है और मछुआरों की आमदनी का जो सोर्स है वो समुद्री है। तो समुद्र को स्वच्छ रखने के लिए भारत के लिए ये जो परियोजना है सागर परिक्रमा परियोजना, ये क्या की गई है, प्रारंभ की गई। तो आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।